Hey guys welcome back. So आज की वीडियो में हम फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे Celer Network का। ये कॉइन किस तरह का है, किस तरह से वर्क करता है, होल इंफ्रास्ट्रक्चर इसका किस तरह का है, ये सारी डिटेल्स हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। लास्ट पोर्शन में हम देखेंगे प्राइस प्रेडिक्शन वाले पार्ट को, तो उसको आपको ध्यान से देखना है। तो स्टार्ट करते वीडियो। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करो and press the bell icon ताकि आपको सारी अपडेट टाइम पे मिलती रहे। पहले हम बेसिक इन्फॉर्मेशन देखेंगे, फिर हम इसके फीचर्स पे जाएंगे, then उसके बाद हम इसके प्राइस प्रेडिक्शन वाले पार्ट पे जाएंगे। करंट में आप देखो तो point zero one five five dollar पे ट्रेड कर रहा है एंड uh, अगर सर्कुलेटिंग सप्लाई की बात करोगे तो सेवेंटी वन परसेंट सर्कुलेशन में आ चुकी है, यानी seven point zero nine billion अभी इसकी सर्कुलेशन में है और टेन बिलियन इसकी टोटल सप्लाई और मैक्सिमम सप्लाई दोनों फिक्स है, टेन बिलियन ही हो सकती है, उससे ज्यादा नहीं होगी। मार्केट कैप की बात करो तो अभी करंट में एक सौ नौ मिलियन डॉलर की मार्केट कैप है, लेकिन एक टाइम था जब वन बिलियन से भी थोड़ा ऊपर तक चला गया था मार्केट कैप में, तो वो बुल रन का टाइम था, लेकिन अभी ज्यादातर कॉइन डाउन है, that is fine, उससे हमें कोई दिक्कत नहीं। अगर आपको खरीदना है तो सो मेनी मार्केट प्लेस है जहाँ पर अवेलेबल है, बाइनेंस, कॉइन बेस आदि पे आपको मिल जाएगा। इन सब पे आप चाहो तो किसी से बाई कर सकते हो। कॉइन डीसीएक्स पे अवेलेबल है, वजीरेक्स पे भी अवेलेबल है, तो इंडियन एक्सचेंज जितने हैं उन पे भी बहुत ईजिली अवेलेबल है, आप कहीं पे भी जाके बाई कर सकते हो in case if you are interested to buy it. अब आते हैं थोड़ा सा इसके बेसिक पे और उसके बाद फिर जाएंगे इसकी फर्दर डिटेल्स पे। ये काम कैसे करता है, काम करने से मतलब लाइक मतलब मेन फंक्शनैलिटी क्या है। फैंटम की अगर हम बात करते हैं तो उसको बोलते हैं ब्लॉकचेन ऑफ ब्लॉकचेन्स, यानी ब्लॉक जितनी अदर ब्लॉकचेन्स अवेलेबल है उन सब की ब्लॉकचेन, यानी उनको कनेक्ट करने वाला। और ये भी उसी तरीके से ब्लॉकचेन ऑफ ब्लॉकचेन है, लेकिन आप इसमें एक चीज और ऐड कर दो, layer two blockchain of blockchains, यानी सारी ब्लॉकचेन जो भी इससे इंटीग्रेट होती है उनका लेयर टू स्केलिंग सॉल्यूशन के तौर पर काम कर सकता है। इसका जो डाइवर्स यूज, यूज केस आप ऐसा मान लो कि ये किसी भी और तरीके की भी अगर ब्लॉकचेन है उसको भी सपोर्ट करता है। जैसे फॉर एग्जांपल रिसेंटली इसने क्या किया था, डिफिनिटी को ऐड किया था, जिसका जो इंटरनेट कंप्यूटर जो आईसीपी है कॉइन, उसकी जो ब्लॉकचेन है उसको सपोर्ट किया था इसने, और अलॉन्ग विद इथेरियम की ब्लॉकचेन को भी सपोर्ट करता है। दोनों अपने आप में बहुत ज्यादा लेवल पर डिफरेंट है, बट इसने ये दोनों को इंटीग्रेट करके और यूज करने में कैपेबल है। तो इसका कह सकते हैं ये यही कर सकता है नेटवर्क, ये इसकी खुद की कैपेसिटी है कि इस, इस लेवल तक वर्क कर सकता है। अब इस केस में आप ऐसा समझ लो, बेसिकली पहले इथेरियम का एक टोकन था, बाद में इन्होंने खुद की ब्लॉकचेन भी लेके आए हैं और वो भी delegated proof of stake based है। डेलीगेटेड प्रूफ ऑफ स्टेक मतलब जो प्रूफ ऑफ स्टेक का ही थोड़ा सा एडवांस वर्जन है। आप उसमें ऐसा समझ लो कि जो वैलिडेशन का काम है वो स्पेसिफिकली टेक्निकल पर्सन होते हैं वही करते हैं, सारे नोड ऑपरेटर नहीं करते, और लेकिन डेलीगेट कर सकते हैं यानी स्टेक कर सकते हैं, रिवॉर्ड ले सकते हैं, लेकिन वैलिडेशन का काम स्पेसिफिक चूजन पर्सन ही करते हैं उस केस में। अब इसका जो सिक्योरिटी ऑडिट है तो स्लो मिस्ट ने इसको मीडियम रिस्क वाला प्रोजेक्ट बताया है और कुछ पर्टिकुलर इश्यूज फाइंड आउट करके दिए जो इन्होंने अब इस पर अपडेट नहीं मिली है मुझे कि इन्होंने रिजॉल्व कर ली है नहीं कहे, लेकिन उन्होंने कुछ इश्यूज इसके ऑलरेडी पॉइंट आउट करके दिए।
जो सर्टिक है उसने इसको 95 स्कोर दिया, एक्सीलेंट दिया है, लेकिन स्लो में इसने इसको प्रॉब्लम इसमें दिखाई है कि कुछ प्रॉब्लम है और उसके अकॉर्डिंग उन्होंने मे बी सॉल्व आउट किया हो। अगर होल्डर पैटर्न देखा हो जाएगा इथेरियम के अदर उन्होंने कई ब्लॉकचेन पर क्रॉस चेन एक्सेसिबिलिटी प्रोवाइड की है। क्रॉस चेन एक्सेसिबिलिटी जब प्रोवाइड करते हैं उसका टॉप होल्डर में 80 परसेंट नाइन्टी परसेंट सप्लाई होती है, then you don't need to worry अगर उस पर टैग भी नहीं है, क्योंकि उसी तरीके से वो मतलब लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हैं तो ज़्यादा उसमें इश्यू नहीं आते, लेकिन बेस नेटवर्क का आपको चेक करना जरूरी है। तो इसमें आप देखोगे तो शुरू के दो वॉलेट में ज़्यादा सप्लाई है, फिर आपको बाइनेंस का वॉलेट मिल जाएगा, Binance one and Binance eight, इनसे हमें कोई दिक्कत नहीं, एक्सचेंज वॉलेट है, लेकिन ये दो जो वॉलेट है इनके पास ज़्यादा सप्लाई है, चौबीस परसेंट और उन्नीस परसेंट, तो इनको चेकआउट करना बनता है। तो अगर टॉप वॉलेट को आप देखोगे जो चौबीस परसेंट वाले को, उसमें आप डेलीगेट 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 करके देख सकते हो। इसका मतलब ये जो वॉलेट है वो रिस्पॉन्सिबल है, जो भी जिस पे जो नेटवर्क पे वैलिडेटर है वो इसमें मतलब स्टेक कर रहे हैं, स्टेकिंग के लिए ही मतलब मेनली ये यूज हो रहा है। दूसरा जो वॉलेट है अगर आप उसको देखोगे तो उसमें ट्रांसफर और कॉन्ट्रीब्यूट कॉन्ट्रीब्यूट टू, इसमें आपको एक मैसेज दिखेगा माइनिंग पूल, तो मोस्ट प्रोबेबली ये भी जो माइनिंग रिवॉर्ड है उसके लिए, mining in the sense kind of like stake करने पे जो रिवॉर्ड मिलता है उसके लिए रखा है, लेकिन ये डेलीगेट वालों के लिए है और ये नॉर्मल स्टेकिंग रिवॉर्ड जो रखा है उसके लिए। अब आते हैं थोड़े से इसके फीचर्स पे। There are so many features, जो फीचर्स है काफी ज्यादा लेस है। इसका एक खुद का ब्रिज है, ब्रिज की भी हम कंडीशन देखेंगे, कितनी ब्लॉकचेन सपोर्टेड है वो भी देखने वाले हैं। अलॉन्ग विद that ये खुद का एसडीके इनका जो यहाँ से इनको जो भी डेवलपर्स उनको सारे डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशंस बनाने के लिए जो टूल्स चाहिए, जो भी असेट चाहिए, सारी चीज़ मिल जाए उनको ईजिली वहाँ से वो बना पाए, तो वो वो सारी चीज़ें भी ये अवेलेबल कराते हैं। अब यहाँ पे देखो थर्टी एट चेन सपोर्टेड, अड़तीस चेन उन्होंने ऑलरेडी सपोर्ट कर दी। इसमें जो भी मेजर ब्लॉकचेन होगी उसका आप नाम लोगे तो यहाँ पर होगी, लेकिन फिर भी अभी उस लेवल पर नहीं पहुंचा जिस लेवल पर फैंटम है, लेकिन they trying their best. एक सौ छत्तीस टोकन सपोर्टेड है जो ब्रिज है उसमें। अगर आप डिटेल में देखोगे, अभी मैं आपको ब्रिज ओपन करके दिखा दूंगा इसके मतलब इसके, तो उसमें आपको ध्यान दिख जाएगा। पहले दिखा देता हूँ, लेकिन अगर मेननेट देखोगे तो there so many mainnet, you can scroll it down and if you want to see the assets, तो आप असेट्स भी देखोगे, यहाँ पे असेट्स भी आपको दिख जाएंगे जो जो सपोर्टेड। अब ये मैंने सिर्फ इथीरियम का सेलेक्ट किया है, इसका मतलब सिर्फ इथीरियम वाले दिखा रहा है। एंड उसके बाद अगर मैं दूसरा मेननेट सेलेक्ट करूंगा तो उसके असेट्स भी यहाँ पे रिफ्लेक्ट करने लगेगा। और नंबर कितना है टोटल काउंट मैंने आपको दे दिया ऑलरेडी, 136 टोकन सपोर्टेड है और 38 चेन्स। नंबर ऑफ वैलिडेटर इस पे 21 है, बहुत कम है, यानी ये प्रॉब्लम है इसमें, क्योंकि जितने वैलिडेटर्स चाहिए, वैलिडेटर्स अच्छे खासे लेवल पे होने चाहिए। और स्पेशली अगर ये डीपीओएस बेस्ड है, आ, मैं जनरली आपको बताता हूँ, जब भी प्रूफ ऑफ स्टेक को अगर ब्लॉकचेन को अच्छी डिसेंट्रलाइज समझ मतलब समझना चाहते हो, अगर उसको ऐसा समझते हो तो उसमें 100 से ऊपर ही होने चाहिए वैलिडेटर्स, तो ठीक है, अदरवाइज बहुत ज़्यादा सेंट्रलाइज हो जाती है। तो इस केस में 21 जो वैलिडेटर है कम है, लेकिन रिलेटिवली ये न्यू है तो बेनिफिट आउट आउट देते हैं कि आगे चल के ये इम्प्रूव कर लेंगे। टोटल स्टेक कितना है, अब यहाँ पे देखोगे जितने भी 21 वैलिडेटर हैं, इनका स्टेटस है, किसने कितना स्टेक कर रखा है, सारे बॉन्डेड हैं। बॉन्डेड मतलब ये फ्लेक्सिबल नहीं है, इसको कभी भी चाहे तब अनलॉक नहीं कर सकते। This has been staked for a specific period of time. तो अब यहाँ पे देखो दो दशमलव चार बिलियन ऑलरेडी तो सिर्फ इसमें ही स्टेक है, यानी अगर इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई देखोगे सात बिलियन में से दो दशमलव चार बिलियन तो सिर्फ वहीं पे स्टेक्ड है, ऐसा आप क्लियर कर सकते हो। अब ब्रिज मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिया है। अब उसके बाद ये एस डी के मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको कि they provide all the tools tools and resources जो भी डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशंस बिल्ड करने के लिए चाहिए। अब ये जो बता रहे हैं इंटरचेन इंटरचेन मैसेज फ्रेमवर्क, ये मतलब सेलर नेटवर्क का अपनी खुद की एक स्पेशलिटी है कि ये दूसरी दूसरी ब्लॉकचेन जो डिफरेंट डिफरेंट नेचर की है उनके उनसे भी मतलब इजीली उनके स्केलिंग सॉल्यूशन के तौर पे काम कर सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप बोलोगे बिटकॉइन का जो सेकेंड लेयर जो नेटवर्क मान लो, जैसे लाइटनिंग नेटवर्क है, लाइटनिंग नेटवर्क को रिस्पॉन्सिबल माना जाता है कि अगर बिटकॉइन का एज ए पेमेंट अडॉप्शन होगा तो लाइटनिंग नेटवर्क की वजह से ही होगा। अब उसमें आप कहोगे कि लाइक तो ये फिर लाइटनिंग नेटवर्क होगा, लेकिन इसकी स्पेशलिटी ये है कि किसी भी तरह की ब्लॉकचेन हो, ये सबका लेयर टू स्केलिंग सॉल्यूशन बन सकता है, इथीरियम का भी हो चाहे फिर अदर कोई भी हो, आप उन सबसे कंपेयर कर, करके देख सकते हो। रिसेंटली इनकी पार्टनरशिप हुई, अगर अभी देखें पंद्रह घंटे पहले अनाउंसमेंट की है मिल्कोमेडा से जो एल्गोरेंड का है, उसके साथ इन्होंने अभी रिसेंटली पार्टनरशिप की है। और अगर हर महीने के हिसाब से देखो तीन चार नई पार्टनरशिप हो ही जाती है और धीरे धीरे करके इसमें इंटीग्रेट कर रहे हैं और इम्प्रूव कर रहे हैं, that you can assure. अब एक प्रॉब्लम यहाँ पे है, अगस्त में इनका जो, जो ब्रिज था, क्योंकि अब ये, आ, ये जरूरी है, अगर ये इंटरऑपरेबिलिटी पे ही मेनली काम कर रहे हैं तो इनका सेफ होना जरूरी है, लेकिन इनका ब्रिज शटडाउन करना पड़ा था। शटडाउन क्योंकि उसमें एक्सप्लॉइट हो गया था, डीएनएस एक्सप्लॉइट होने के बाद उसमें ऐसे दो लाख चालीस हजार डॉलर चोरी हो गए थे। उस दिन से लेके इसकी परफॉर्मेंस में काफी ज्यादा लाइक जो यूजर्स का ट्रस्ट है वो गया है यहाँ से, और प्रॉब्लम खड़ी हुई है कि यूजर्स अभी ट्रस्ट नहीं कर पाने का आगे चल के इस प्रोजेक्ट को अच्छे लेवल पर ट्रस्ट किया जा सकता है नहीं है। वो हमारे फंड है वो सिक्योर तो है, अगर ऐसा ना हो कि आप इसमें इन्वेस्ट करो और फंड फिर सिक्योर ना हो, या फिर इसकी सर्विस यूज करो और आपके फंड सेफ ना हो। अब थोड़ा सा देखते हैं इसके टोकनोमिक्स पार्ट को। तो पहले टोकनोमिक्स में पहले सीड सेल हुई है, प्राइवेट सेल हुई है, फिर बाइनेंस लॉन्च पैड से भी लॉन्च हुआ था 2019 में, और उसके बाद इमीडिएट लिस्टिंग हो गई थी उसके बाइनेंस पे ही। तो आप इसमें देखोगे सीड सेल में कितना सेल हुआ है, ग्यारह दशमलव पाँच percent total supply seed sale में गई है, और उसके बाद प्राइवेट सेल में गई है पंद्रह दशमलव पाँच परसेंट, और अगर आप छह परसेंट सप्लाई बात करोगे तो बाइनेंस लॉन्च पैड पे वहां से डिस्ट्रीब्यूट हुई है, ठीक है। अब इसमें ये देखो कब कब ये सर्कुलेशन में आ रही है। जो लॉन्च पैड सेल थी वो जो छह परसेंट टोटल सप्लाई जो बाइनेंस के लॉन्च पैड से हुई थी वो रिलीज के बाद ही पूरी की पूरी सर्कुलेशन में आ गई।
टोकन जनरेशन इवेंट ये टीजीई बोलते हैं, उसके बाद तुरंत सर्कुलेशन में आ गई। तो ये पूरी सर्कुलेशन में प्राइवेट सेल वाली भी आप देखो तो वो भी पूरी सर्कुलेशन में, उसका सीड सेल वाली, टीम वाली, एडवाइजर वाली, ये सब सर्कुलेशन। अभी जो सर्कुलेशन में आना बाकी है वो है माइनिंग रिवॉर्ड्स, क्योंकि टोकन मतलब कि जो जो पच्चीस परसेंट सप्लाई है वो इन्होंने माइनिंग रिवॉर्ड्स के लिए रख दी है और उसके बाद उसको जो टेंटेटिवली प्लान दिया है लगभग आठ साल में धीरे धीरे करके वो अनलॉक होकर सर्कुलेशन में आएगी। तो अभी इसके आने में काफी टाइम है, that you can keep in mind. लगभग जितनी सर्कुलेशन में सप्लाई आनी चाहिए उतनी आ गई है। I have checked it out, कोई इसमें बर्न मैकेनिज्म नहीं है, सप्लाई के रिडक्शन होने का कोई तरीका नहीं है, ऐसा नहीं कि ज्यादा यूज हो या फीस का कुछ हिस्सा बर्न हो, कुछ हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो सर्कुलेशन में सप्लाई बढ़ेगी ही और मैक्सिमम कितनी बढ़ सकती है that that you can keep in mind कि दस बिलियन हो सकती है, उससे ज्यादा नहीं जाएगी और लगभग जितनी अभी हो सकती है उतनी आ गई है। बस अब माइनिंग के जो स्टेकिंग के थ्रू जो माइनिंग होगी उसके थ्रू जो आएगी वही अब बाकी है। अब थोड़ा सा इसको देखते हैं प्राइस प्रेडिक्शन वाले पार्ट को, कितने तक जा सकता है, कितना इसमें पोटेंशियल है। प्राइस प्रेडिक्शन वाले पार्ट में मैंने कौन से कौन से वेरिएबल्स रखे हैं माइंड में, वो मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ ताकि आपको ईजी रहे कि ये किस पाथ पे जा रहा है, इंटरऑपरेबिलिटी आगे चल के उसका पोटेंशियल कितना है, इंटरऑपरेबिलिटी बेस्ड जो असेट्स हैं या फिर प्रोजेक्ट्स हैं वो कितना पहले अचीव कर चुके हैं, मतलब फीजिबल कितना दिख रहा है इस, इस कैटेगरी में। अलॉन्ग विद that इसका जो टोकोनॉमिक्स पार्ट है वो भी हमने कंसिडर किया है कि अगर जैसे मतलब अभी एक साल और लगेगा, एक साल में कितनी सर्कुलेशन सप्लाई आ जाएगी, तो माइनर बहुत कम आएगी सर्कुलेशन में, तो उसके लिए हमें ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अलॉन्ग विद that जो अभी रिसेंट हैक हुआ था इसकी वजह से यूजर्स का ट्रस्ट गया है, तो लोग कम ट्रस्ट कर पा रहे हैं इस प्रोजेक्ट को थोड़ा सा, लेकिन प्रोजेक्ट अपने आप में टेक्नोलॉजी वाइज देखो तो बहुत अच्छा है, बस सिक्योरिटी वाले एस्पेक्ट में थोड़ा मात खा रहा है। एंड दूसरा मात कहाँ पे खा रहा है कि इसके जो नंबर ऑफ वैलिडेटर्स के जो ब्लॉकचेन पे वो बहुत कम है, नंबर ऑफ वैलिडेटर्स भी अच्छे लेवल पे होने चाहिए तभी जाके ज्यादा से ज्यादा ये ग्रो करेगा। जितने भी डी एप्स पे काम करने वाले प्रोजेक्ट होते हैं, डीफाई स्पेस में काम करने वाले प्रोजेक्ट होते हैं, उनके लिए बहुत जरूरी होता है कि उनके जो नेटवर्क में टीवीएल यानी टोटल वैल्यू लॉक्ड अच्छे खासे लेवल पे होनी चाहिए। लेकिन अगर वो अच्छे खासे लेवल पे नहीं, अगर मतलब अगर ऐसे हैक वैक की न्यूज आती है तो ऐसे प्रोजेक्ट्स की टीवीएल बहुत घट जाती है, तो ये भी प्रॉब्लम इसके लिए फ्यूचर में रहने वाली है। अब यहाँ पे देखते हैं प्राइस प्रेडिक्शन वाले पार्ट को कि अगर अगले बुल रन तक देखा जाए तो कितना अचीव कर सकता है और उस, उस टर्म में अगर देखें तो कितने लेवल तक जा सकता है। जनरली आप देखोगे पिछले बुल रन में अगर आप इसकी बात करें तो ऑल टाइम पे देखोगे तो वन बिलियन के आसपास ये अचीव कर गया था बड़े आसानी से। इसके कुछ फैक्टर्स की वजह से हम इसे थोड़ा सा लो टारगेट दे रहे हैं, यानी मिनिमम टारगेट ही दे रहे हैं, और वो मतलब मैंने आपको साइट आउट कर दिए वेरिएबल्स में ही। अदरवाइज इसको जैसे इसमें पोटेंशियल काफी अच्छे खासे लेवल का है, मतलब कपल ऑफ मतलब आप ऐसा समझो दस से बीस बिलियन डॉलर तक जाने का कैपेसिटी आप कह सकते हो अगर ये सिक्योर बना सके तो। लेकिन क्योंकि आ, कुछ फैक्टर ऐसे हैं जिसकी वजह से मिनिमम टारगेट इसका फाइव बिलियन डॉलर की मार्केट कैप का फिजिबल दिख रहा है इसका अगले बुल रन तक। अगर फाइव बिलियन डॉलर की मार्केट कैप अचीव करता है फिर भी ये यहाँ से लगभग ऐसा समझ लो फोर्टी फाइव एक्स कर देगा और उस टाइम पे ट्रेड करेगा with respect to current circulating supply. अगर उस टाइम पे सर्कुलेटिंग सप्लाई बढ़ भी जाएगी तो आप ऐसा समझ लो पॉइंट सिक्स एट से पॉइंट सेवन डॉलर के आसपास ट्रेड करेगा।
जब पीक पे होगा बुल रन में, जब इसको सबसे ज़्यादा मतलब कह सकते हैं एक्सपोजर मिलेगा उस टाइम पे। अब ये मैंने बहुत मिनिमम मिनिमम सिनेरियो क्यों रखा है, मैंने रीजंस भी आपको बताए हैं और आगे इसमें और भी बढ़ने का पोटेंशियल है। प्रोजेक्ट अच्छा है, टेक्नोलॉजी वाइज बहुत बढ़िया है, बस एक ही चीज में मात खा रहा है, that is security. So that's all for today. I hope you like the video. Video check the video like जरूर करें and make sure you subscribe the channel. Thank you guys.